हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम chapter seven fractions exercise seven point one से क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर सॉल्व करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, लिखा है identify the error if any, कि अगर कोई गलती है तो उसे पहचानिए। तो देखिए यहाँ पर ये थ्री फिगर्स दिए गए हैं। फर्स्ट फिगर देखिए ये दी गई है और लिखा है this is one by two. इस फिगर को फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखा है वन बाय टू। तो देखिए हम इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में नहीं लिख सकते। हम किसी भी चीज़ को फ्रैक्शन के फॉर्म में तभी लिख सकते हैं जब वो चीज़ इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो। तो अब यहाँ पर देखिए इस ट्रायंगल के टू पार्ट्स किए गए हैं, बट ये टू पार्ट्स जो हैं वो इक्वल नहीं है, तो इसलिए हम इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं। अब दूसरा फिगर देखिए, इस फिगर को फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखा है वन बाय फोर, पर हम इसे भी फ्रैक्शन की फॉर्म में नहीं लिख सकते। देखिए इस फिगर में फोर पार्ट्स किए गए हैं, बट ये फोर पार्ट्स जो है इक्वल नहीं है, तो इसीलिए हम इसे फ्रैक्शन की फॉर्म में नहीं लिख सकते। फ्रैक्शन की फॉर्म में तभी लिख सकते हैं जब कोई चीज़ इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो। तो ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड नहीं है, तो इसे भी फ्रैक्शन की फॉर्म में नहीं लिख सकते। अब थर्ड पार्ट देखिए, फिगर हमें ये दी गई है, ठीक है, और लिखा है this is three by four. इस फिगर को फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखा है थ्री बाय फोर, बट हम इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में नहीं लिख सकते। हम एक चीज़ को फ्रैक्शन के फॉर्म में तभी लिख सकते हैं जब वो चीज़ इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो। तो देखिए इस फिगर के फोर पार्ट्स किए गए हैं, one two three four, but ये फोर पार्ट्स जो हैं वो इक्वल नहीं है, तो इसीलिए हम इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में नहीं लिख सकते। सो, इसमें एरर यानी गलती क्या है कि the given shaded portions do not represent the given fractions, कि ये जो शेडेड पोर्शंस दिए गए हैं वो फ्रैक्शंस को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, लिखा है what fractions of a day is eight hours, कि एट आवर्स वन डे का कौन सा फ्रैक्शन है ये बताना है। तो देखिए one day is equal to twenty four hours, यानी वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। देयरफॉर द रिक्वायर्ड फ्रैक्शन. अब देखिए वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, ठीक है, तो टोटल जो है वो नीचे लिखेंगे, टोटल हम नीचे लिखेंगे, कितने होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं वन डे में। अब हमें पूछा क्या है, पूछा है कि what fraction of a day is eight hours, कि एट आवर्स वन डे का कितना फ्रैक्शन है। तो जो पूछा जाता है वो ऊपर लिखते हैं, एट आवर्स पूछा है तो एट ऊपर लिखेंगे। So the required fraction is eight by twenty four, कि जो एट आवर्स है वह वन डे का कौन सा फ्रैक्शन है, एट बाय ट्वेंटी फोर। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.